नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, SSC MTS और CHSL परीक्षा 2023 के लिए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के प्रैक्टिस सेट की जो सीरीज हम चला रहे हैं उसका सेट नंबर आज सिक्स हम यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। अभी तक हमने पाँच इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेटों को अपलोड कर दिया है एमटीएस और सीएचएसएल की परीक्षा के लिए। अगर आपने पिछले पाँच प्रैक्टिस सेटों को नहीं देखा है तो प्लीज़ उनको आप देख लीजिएगा। यह हमारा छठे नंबर का प्रैक्टिस सेट है। आज हम इसमें तीस इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर करेंगे। ये सभी जो प्रश्न आपके हैं SSC MTS और CHSL की परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मायोपिया में क्या होता है? आपसे पूछा जा रहा है, आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। पूछा जा रहा है कि मायोपिया में क्या होता है। पहला ऑप्शन है निकट की वस्तु नहीं दिखाई पड़ती है। दूसरा ऑप्शन है दूर की वस्तु नहीं दिखाई पड़ती है। तीसरा ऑप्शन है लाल रंग की वस्तु नहीं दिखाई पड़ती है। चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब आपको देना है कि मायोपिया जो होता है इसमें क्या होता है। तो आइए बात कर लेते हैं सबसे पहले मायोपिया होता क्या है। तो मायोपिया को हम मेनली बोलते हैं निकट दृष्टि दोष को ही। आप याद रखिएगा, निकट दृष्टि दोष को ही मायोपिया कहा जाता है। तो अब आप आसानी से इस प्रश्न का आंसर दे लेंगे, मैं उम्मीद करता हूँ। तो जो आपका निकट दृष्टि दोष होता है उसी को ही हम मायोपिया के नाम से जानते हैं। और निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? निकट दृष्टि दोष में होता यह है कि पास की जो रखी हुई वस्तु होती है वह हम देख लेते हैं, परंतु दूर की जो वस्तु होती है वो हमें नहीं दिखाई पड़ती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। दूर की वस्तु इसमें नहीं दिखाई पड़ती है। जो भी व्यक्ति मायोपिया यानी कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है उसको जो है दूर रखी वस्तु को देखने में कठिनाई का अनुभव होता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे हम निकट दृष्टि दोष की बात कर रहे हैं। तो निकट दृष्टि दोष के बारे में आइए कुछ और फैक्ट्स और पॉइंट जान लेते हैं जो आपके एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, जो भी व्यक्ति जो भी व्यक्ति इस निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है तो इस व्यक्ति के आँख में जो है जो प्रतिबिंब होता है किसी वस्तु का वह रेटिना पर न बन के रेटिना के पहले बनता है। ये चीज़ आप याद रखिएगा, जो भी व्यक्ति निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है उसकी आँख में वस्तु का जो प्रतिबिंब होता है रेटिना पर न बनकर रेटिना के पहले ही बनता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा।
तथा निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए हम अवतल लेंस का इस्तेमाल करते हैं। किसका? तो अवतल लेंस का जो प्रयोग है इसके उपचार के लिए किया जाता है निकट दृष्टि दोष के लिए। और इसमें होता क्या है, पास की जो वस्तु होती है हमें स्पष्ट दिखाई पड़ती है, परंतु दूर की जो वस्तु होती है हमें स्पष्ट नहीं दिखाई पड़ती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? दूर की वस्तु दिखाई न पड़ना, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे बी वाला जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। मायोपिया को ही हम निकट दृष्टि दोष कहते हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बन सकती थी मैंने आपको बता दी हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। अगला प्रश्न आपका करंट अफेयर्स का है। हाल ही में केरल का कौन सा जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला बना है? केरल का वह कौन सा जिला है जो देश का पहला संविधान साक्षर जिला बना है? तो आप याद देखिएगा केरल का कोल्लम जिला, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। केरल का जो कोल्लम जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, यह देश का पहला संविधान साक्षर जिला बना है, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। 15 जनवरी 2023 को 75वें सेना दिवस के उपलक्ष्य में पहली बार दिल्ली के बाहर परेड का आयोजन कहाँ किया गया? आपको पता होगा 15 जनवरी का दिन जो है हम सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इस वर्ष का 2023 का जो सेना दिवस मनाया गया है, पहली बार ऐसा हुआ है कि जो परेड है वह दिल्ली के बाहर भी आयोजित की गई है। तो आपको उस लोकेशन का नाम बताना है जहां पर दिल्ली के बाहर परेड का आयोजन किया गया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बेंगलुरु में, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, बेंगलुरु में। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। एलोरा की जो गुफाएं हैं इनमें कितने मठ और मंदिर हैं, आपसे पूछा जा रहा है। एलोरा की जो गुफाएं हैं इसमें कितने मठ और मंदिर हैं? तो आइए इस प्रश्न को देख लेते हैं। यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यह प्रश्न आपके CHSL की परीक्षा में पूछा भी गया है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा 34, यानी कि 34। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। यह जो एलोरा की गुफाएं हैं यह आप याद देखिएगा जैन धर्म, बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म, इन तीनों धर्मों से संबंधित हैं एलोरा की गुफाएं। तो ये चीज़ आप याद देखिएगा, एलोरा की जो गुफाएं हैं जैन धर्म, बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म, इन तीनों धर्मों से संबंधित आपकी एलोरा की गुफाएं हैं। एलोरा की गुफाओं में जो है ये जो 34 गुफाएं हैं इनमें आप याद देखिएगा 1 से लेके 12 तक गुफाएं आपकी बौद्ध धर्म से रिलेटेड हैं। इसके बाद 13 से लेके 29 तक की जो गुफाएं हैं हिंदू धर्म से रिलेटेड है और आपकी 30 से लेके 34 तक की जो गुफाएं हैं जैन धर्म से संबंधित हैं। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा।
वहीं इसकी लोकेशन की अगर हम बात करें तो एलोरा की गुफाएं आपको महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में मिलेंगी। ये चीज़ आप याद रखिएगा। एलोरा की जो गुफाएं हैं ये आपको कहाँ पर मिलेंगी? तो एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में मिलेंगी। टोटल 34 इसमें गुफाएं हैं, जिनमें बौद्ध धर्म, जैन धर्म और हिंदू धर्म से संबंधित ये सभी गुफाएं, तीनों धर्मों से संबंधित इसमें गुफाएं हैं। कौन-कौन सी गुफाएं किस धर्म से संबंधित है मैंने आपको बता दिया है। एक से लेकर बारह तक की जो गुफाएं हैं बौद्ध धर्म, तेरह से लेकर उनतीस तक की गुफाएं हिंदू धर्म से और तीस से लेकर चौंतीस तक की गुफाएं जन जैन धर्म से संबंधित हैं। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। एक तरफ आपको कुछ परियोजनाएं दी गई हैं, नदी घाटी परियोजनाएं, और किस राज्य में वे स्थित स्थित हैं वे दिया गया है। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे सुमेलित नहीं है। <coughs> ज्योग्राफी का काफ़ी अच्छा प्रश्न है। इस टॉपिक से कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया जाते हैं। नदी घाटी जो भी परियोजनाएं हैं इनसे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। तो इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, आइए देख लेते हैं। तो हीराकुंड बांध आपको कहाँ पर मिलेगा? यह उड़ीसा में मिलेगा। और किस राज, किस नदी पर है तो आप याद देखिएगा महानदी पर। ये भी आप याद रखिएगा, हीराकुंड बांध आपको महानदी पर मिलेगा उड़ीसा में, जो कि पहला वाला बिल्कुल सही दिया गया है। फरक्का बांध आपको कहाँ पर मिलेगा? तो जो फरक्का डैम है, फरक्का बांध है, यह गंगा नदी पर मिलेगा पश्चिम बंगाल में। तो दूसरा वाला भी आपका बिल्कुल सही दिया गया है, फरक्का डैम आपको मिलेगा पश्चिम बंगाल में गंगा रिवर पर। टिहरी बांध आपको कहाँ पर मिलेगा? तो टिहरी बांध आपको मिलेगा, यहाँ पे गलत दिया गया है, उत्तर प्रदेश में नहीं है टिहरी बांध, बल्कि कहाँ पर है? तो टिहरी बांध आपको मिलेगा यूके यानी कि उत्तराखंड में मिलेगा। और टिहरी बांध जो है किस नदी पर है? तो भागीरथी नदी पर है। देखिएगा भागीरथी नदी पर आपको मिलेगा टिहरी डैम, टिहरी बांध। वहीं इडुक्की बांध आपको मिलेगा केरल में, ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। जो इडुक्की डैम है, जो इडुक्की बांध है आपको मिलेगा केरल में। और यह जो बांध है किस नदी पर है? तो पेरियार नदी पर, पेरियार नदी पर आपको मिलेगा इडुक्की डैम। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न आपका करंट अफेयर्स का है, यहाँ पे देख लेते हैं। भारत का सबसे बड़ा छात्रों द्वारा आयोजित त्यौहार जिसका नाम है सारंग 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? सारंग 2023 का जो आयोजन है कहाँ पर किया गया? यह छात्रों द्वारा आयोजित त्यौहार था सारंग, तो इसका जो आयोजन था आईआईटी मद्रास में किया गया, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, आईआईटी मद्रास में। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, रक्तचाप यानी कि आपका जो ब्लड प्रेशर होता है उसको हम किस उपकरण की सहायता से मापते हैं?
तो ब्लड प्रेशर यानी कि रक्तचाप को स्फिग्मोमैनोमीटर की सहायता से मापा जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, स्फिग्मोमैनोमीटर की सहायता से रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर को मापा जाता है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने लॉजिस्टिक्स, जलमार्ग और संचार स्कूल का उद्घाटन कहाँ पर किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है करंट अफेयर्स का। तो हमारे जो केंद्रीय मंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल जी, इन्होंने लॉजिस्टिक्स, जलमार्ग और संचार स्कूल का जो उद्घाटन किया अगरतला में, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, अगरतला में। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत के संविधान की प्रारूप समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे, आपसे पूछा जा रहा है। ड्राफ्टिंग कमेटी जो बनाई गई थी हमारे संविधान की, उसके अध्यक्ष कौन थे आपको बताना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा भी गया है। तो हमारी जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी इसके अध्यक्ष कौन थे, तो आप याद रखिएगा जो प्रारूप समिति थी जिसको हम ड्राफ्टिंग कमेटी के नाम से जानते हैं, इसके अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर तो इसके अध्यक्ष थे, इसके अलावा सात सदस्य भी इसमें थे, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। ये सात सदस्य कौन-कौन थे, आइए देख लेते हैं। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष हो गए, इसके बाद एन गोपाल स्वामी अयंगर हो गए, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर हो गए, डॉक्टर के एम मुंशी हो गए, सैयद मोहम्मद सादुल्ला हो गए, इसके बाद एन माधव राव ये हो गए, इसके बाद टी टी कृष्णामाचारी ये हो गए। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हाल ही में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने भारोस नामक एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया है? आपको उस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान का नाम बताना है जिसके द्वारा एक ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया गया है जिसका नाम है भारोसिया मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो आप याद रखिएगा यह जो मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है इसको किसके द्वारा विकसित किया गया है, तो आईआईटी मद्रास के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। आईआईटी मद्रास के द्वारा एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया गया है जिसका नाम है भारोस। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, आकार और विस्तार में बड़ी होने के कारण निम्नलिखित में से किस नदी को हम दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानते हैं? इसमें से किस रिवर को, किस नदी को जो है दक्षिण की गंगा कहा जाता है, आपसे पूछा जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
तो दक्षिण की गंगा हम किसको कहते हैं? तो गोदावरी रिवर को, गोदावरी नदी को जो है दक्षिण की गंगा कहा जाता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा गोदावरी को। तथा गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो यह जो गोदावरी नदी है यह त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। त्र्यंबकेश्वर, त्र्यंबकेश्वर से निकलती है गोदावरी नदी। कहाँ से? तो नासिक जिला, जो महाराष्ट्र का नासिक डिस्ट्रिक्ट का नासिक जिला है, इसी के त्र्यंबकेश्वर से जो है निकलती है गोदावरी नदी। इसके बारे में आप याद रखिएगा। तथा यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी भी है, तो ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। प्रायद्वीपीय भारत की यह सबसे लंबी नदी है और इसको हम दक्षिण की गंगा भी कहते हैं। और इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? गोदावरी की सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं आप याद कर लीजिएगा। पेन गंगा, वेन गंगा, इंद्रावती, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पेन गंगा, इसके बाद आपकी वेन गंगा हो गई, वेन गंगा, पेन गंगा, वेन गंगा, इंद्रावती हो गई, प्राणहिता हो गई, सबरी हो गई, प्रवरा हो गई, मानेर हो गई और मंजीरा हो गई। ये कुछ इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ हैं गोदावरी की, जो आप याद रख लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। एक तरफ मौलिक अधिकार दिए गए हैं और उनसे संबंधित अनुच्छेद दिया गया है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। इसमें से जो है, सॉरी यहाँ पूछा गया कौन सा सुमेलित है, तो कौन सा सुमेलित इसमें से है उसकी आपको पहचान करने की, इसमें से कौन सा जो मौलिक अधिकार है वह सही सुमेलित है। तो आइए देख लेते हैं इसमें से कौन सा मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स जो है हमारा सही सुमेलित है। तो पहला क्या दिया गया ऑप्शन, उपाधियों का अंत। तो यह किस आर्टिकल में रखा गया है उपाधियों का अंत? तो यहाँ पे आर्टिकल 17 दिया गया जो कि बिल्कुल ही गलत है। आर्टिकल 17 में आपको क्या मिलेगा? तो आर्टिकल 17 में आपका है अस्पृश्यता का अंत, तो यहाँ पे आपका गलत दिया गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा उपाधियों का अंत का? उपाधियों का जो अंत है यह किसमें दिया गया है? तो आप याद देखिएगा यह आर्टिकल जो है आपका 18 में दिया गया है। तो पहला वाला ऑप्शन आपका गलत दिया गया था, 18 हो जाएगा। इसके बाद अस्पृश्यता का अंत आपका आर्टिकल 17 में दिया गया है, यह भी आपका गलत है। विधि के समक्ष समानता आपका दिया गया आर्टिकल 14 में, यह भी आपका गलत है, जिसके बारे में आप याद देखिएगा। वहीं अपराधों के, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण यह किसमें दिया गया है? तो अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण आपका आर्टिकल 20 में दिया गया है। तो ऑप्शन डी वाला आपका बिल्कुल सही था, बाकी ऊपर के जो तीनों हैं आपके गलत दिए गए थे, इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मांग के नियम के अनुसार यदि अन्य सभी वस्तुएँ समान रहें तो किसी वस्तु की मांग तथा उसकी कीमत में क्या संबंध होगा? यह प्रश्न आपके एमटीएस की परीक्षा में पूछा गया है, एमटीएस के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। मांग के नियम के अनुसार यदि अन्य सभी वस्तुएँ समान रहें तो किसी वस्तु की मांग तथा उसकी कीमत में क्या संबंध होता है?
तो आप याद रखिएगा किसी वस्तु और उसकी मांग, किसी वस्तु की मांग और उसकी कीमत में जो है नकारात्मक संबंध होता है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, नकारात्मक संबंध देखने को मिलता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, ऐसी स्थिति जिसमें सरकार का व्यय उसके राजस्व से अधिक हो जाता है क्या कहलाती है? ऐसी कंडीशन, ऐसी स्थिति जिसमें सरकार का खर्चा यानी कि जो खर्च सरकार का व्यय होता है, जो सरकार का खर्चा होता है उसकी आय यानी कि उसके राजस्व से अधिक हो जाता है, तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं? तो इसको हम बोलते हैं वित्त की कमी, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसको हम बोलते हैं वित्त की कमी, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। और यह प्रश्न भी आपका एमटीएस की परीक्षा में पूछा हुआ प्रश्न है। यह दोनों प्रश्न आपके अर्थशास्त्र के प्रश्न है, इकोनॉमी के प्रश्न है, तो इनको आप याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, गदर पत्रिका का जो पहला अंक था किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? जो गदर पत्रिका थी इसका जो पहला एडिशन था, पहला अंक था, यह किस भाषा में प्रकाशित हुआ था, आपसे पूछा जा रहा है। <coughs> तो गदर पत्रिका का पहला अंक जो है किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? तो आप याद रखिएगा इसका जो पहला अंक था यह उर्दू भाषा में प्रकाशित हुआ था, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो दिया गया है सी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। उर्दू भाषा में गदर पत्रिका का पहला अंक था प्रकाशित हुआ। बाद में इसके बाद यह जो गदर पत्रिका थी यह गुरुमुखी में छपने लगी थी। इसके बाद यह जो पत्रिका थी यह गुरुमुखी में छपने लगी थी, तो इसके बारे में याद रखिएगा। लेकिन इसका जो पहला अंक था वह उर्दू भाषा में प्रकाशित हुआ था, तो ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस एरिया को, किस सेक्टर को जो है सेवा क्षेत्र के नाम से हम जानते हैं, यानी कि वह कौन सा सेक्टर है, सेक्टर को हम हिंदी में बोलते हैं क्षेत्रक बोलते हैं, तो वह कौन सा सेक्टर है जिसको हम सेवा सेक्टर के नाम से भी जानते हैं? तो आप याद रखिएगा जो हमारा तृतीय क्षेत्रक है, आप याद रखिएगा हमारा जो तृतीय क्षेत्रक है यानी कि ऑप्शन सी हमारा जो है इसको हम सेवा क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके अंतर्गत क्या क्या आता है, जैसे मेडिकल सेवाएँ हो गई, बैंकिंग सेवा हो गई, अन्य सभी जो सेवाएँ होती हैं उनको हम आपके सेवा क्षेत्र के अंतर्गत रहते हैं, रखते हैं। इसके अंतर्गत आपका तृतीय क्षेत्र आता है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था? कांग्रेस का वह कौन सा अधिवेशन था जिसमें असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था? काफी महत्वपूर्ण यह प्रश्न है।
तो राइट आंसर आपका क्या होने वाला है? कांग्रेस का वह कौन सा अधिवेशन था जिसमें असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था? तो नागपुर अधिवेशन 1920, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। नागपुर अधिवेशन 1920 को जो है असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसकी जो अध्यक्षता है किसके द्वारा की गई थी? तो वी राघव चेरियार के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, जब असहयोग आंदोलन स्टार्ट हुआ था, जिस दिन असहयोग आंदोलन स्टार्ट हुआ था उसी दिन बाल गंगाधर तिलक का निधन भी हो जाता है, तो ये चीज़ आप नोटिस करिएगा। तो बहुत बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया कि बाल गंगाधर तिलक का निधन कब होता है, तो जिस दिन असहयोग आंदोलन स्टार्ट होता है उसी दिन जो है बाल गंगाधर तिलक का निधन हो जाता है। चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो आप याद रखिएगा महात्मा गांधी ने जो है चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किया था, तो ये <clears throat> याद रखिएगा आप, चंपारण सत्याग्रह का जो नेतृत्व है महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। 1917 में यह हुआ था आपका चंपारण सत्याग्रह, बिहार में हुआ था और यह किसानों की समस्याओं से रिलेटेड था, जिसके बारे में आप याद रखिएगा, किसानों की समस्याओं से रिलेटेड था आपका चंपारण सत्याग्रह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में, मतलब किस वर्ष सरोजिनी नायडू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करी थी, आपसे पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? वह कौन सा अधिवेशन था जिस, मतलब वह किस वर्ष में सरोजिनी नायडू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, 1925 में जो कांग्रेस का सेशन हुआ था, कहाँ पर हुआ था ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। जो कांग्रेस का सेशन हुआ था 1925 में, यह कानपुर में हुआ था तथा इसकी जो अध्यक्षता है सरोजिनी नायडू के द्वारा की गई थी, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। तथा कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली ये प्रथम भारतीय महिला भी बनी थी, तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, प्रथम भारतीय महिला जिन्होंने कांग्रेस के किसी भी अधिवेशन की अध्यक्षता करी थी, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में प्रश्न इसके बारे में पूछा गया है कि वह कौन प्रथम भारतीय महिला थी जिन्होंने कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करी थी। यहाँ पे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर भारतीय शब्द अगर यहाँ पे न दिया होता, सिर्फ महिला पूछ लिया होता कि प्रथम महिला कौन थी जिन्होंने कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करी थी, तो वहाँ पे आंसर आपका दूसरा हो जाएगा। वहाँ पे आंसर आपका क्या हो जाएगा? वहाँ पर आंसर आपका एनी बेसेंट हो जाएगा।
तो अगर भारतीय ना पूछे, सिर्फ महिला पूछे, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? एनी बेसेंट ने 1917 में जो है कांग्रेस के सेशन की अध्यक्षता की थी, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। लेकिन 1925 में किसी भारतीय महिला के द्वारा कांग्रेस के सेशन की अध्यक्षता करी गई थी और उनका नाम था सरोजिनी नायडू। तो दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? आपसे पूछा जा रहा है जो संविधान सभा हमारी थी इसकी पहली बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? दिसंबर 1946 में। एग्जैक्ट डेट आपकी थी 9 दिसंबर 1946। 9 दिसंबर 1946 को जो है संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा एसिड, कौन सा अम्ल अंगूर में पाया जाता है? अंगूर में कौन सा एसिड, कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो यहाँ पे अंगूर की बात हो रही है तो अंगूर में आपका टार्टरिक एसिड पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। टार्टरिक एसिड जो है आपका अंगूर में पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। यहाँ पे आप देख लीजिए इसको, आ, कुछ प्राकृतिक स्रोत यहाँ पे दिए गए हैं और उनमें कौन सा एसिड पाया जाता है, सारी चीज़ें आपके सामने लिखी गई हैं। सिरका आपका पाया जाता है, मतलब सिरके में आपका एसिटिक अम्ल होता है, संतरा और नींबू में आपका सिट्रिक अम्ल होता है, इमली और अंगूर में आपका टार्टरिक अम्ल होता है, प्याज में आपका सल्फेनिक अम्ल होता है, टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल होता है, दही में आपका लैक्टिक एसिड होता है, लैक्टिक अम्ल होता है, चींटी के, चींटी और बिच्छू के डंक में आपका मेथेनॉइक अम्ल होता है जिसको हम फॉर्मिक एसिड भी बोलते हैं, और सेब में आपका मैलिक अम्ल होता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तथा मांसपेशियों में थकान का अनुभव होने के कारण, मतलब कारण क्या होता है, तो लैक्टिक एसिड का संचय होने के कारण ही हमारे मांस-, मांसपेशियों में हमारा, हमको थकान का अनुभव होता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला प्रश्न है, फीफा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? फीफा का मुख्यालय फुटबॉल की सबसे सर्वोच्च संस्था आपकी फीफा होती है। तो फीफा का मुख्यालय आपको मिलेगा कहाँ पर? स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख शहर में। इसके बारे में आप याद रखिएगा। तथा 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप है किसने जीता है? तो किसने जीता? तो आप याद रखिएगा 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप है इसको जीता गया <coughs> अर्जेंटीना के द्वारा। अर्जेंटीना ने फाइनल में किसको हराया? तो अर्जेंटीना ने जो है फाइनल में फ्रांस को हराकर 2022 का फीफा वर्ल्ड कप अपने नाम किया था। तो अर्जेंटीना ने इसको जीता था और 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप था कतर में आयोजित किया गया था। तो ये चीज़ आप याद ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, वोल्ट किसका मात्रक होता है? वोल्ट जो होता है या किसका मात्रक होता है आपसे पूछा जा रहा है। वोल्ट जो है किसका मात्रक होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो वोल्ट जो है किसका मात्रक होता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? विभवांतर का। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे दिया गया है ए वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। वोल्ट जो होता है यह विभवांतर का मात्रक होता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना संपूर्ण चक्र जो है राजस्थान में पूरा करती है, यानी कि यह नदी जो है सिर्फ राजस्थान में ही बहती है। तो इस नदी का क्या नाम है? इस नदी का नाम है माही रिवर, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, माही, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। और इसके आंसर में मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, तो अभी के लिए इसको हम डाउट पे रखते हैं, इसको अब अभी के लिए डाउट पे रखते हैं। अगर आपको इसका आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, लेकिन कल नहीं तो कल का जो लेक्चर आपका होगा, कल का जो प्रैक्टिस सेट होगा उसमें आपको इसका आंसर दे दिया जाएगा। थोड़ा सा इस प्रश्न में मुझे डाउट है, मतलब इसके आंसर में मुझे डाउट है। अगला प्रश्न है, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान कब अपनाया गया था? संविधान सभा के द्वारा जो राष्ट्रगान था यह कब अपनाया गया था? तो हमारा जो राष्ट्रगान है संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया था? 24 जनवरी 1950 को, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को अपनाया गया था, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तथा 24 जनवरी 1950 को ही हमारा जो राष्ट्रगीत है वंदे मातरम, इसको भी अपनाया गया था। तो राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत हमारा जो वंदे मातरम है इसको भी, दोनों को ही 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। वहीं हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है इसको संविधान सभा ने कब अपनाया था? तो 22 जुलाई 1947 को। तो हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है इसको 22 जुलाई 1947 को जो है संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। मयूर द्वीप जो है किस नदी पर स्थित है? मयूर द्वीप जो है किस नदी पर स्थित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ब्रह्मपुत्र रिवर पर, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। ब्रह्मपुत्र नदी पर आपको मिलेगा मयूर द्वीप, इसके बारे में आप याद देखिएगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो मयूर ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। तथा क्या आप बता सकते हैं कि ब्रह्मपुत्र नदी पर ही एक काफ़ी फेमस द्वीप है, उसका क्या नाम है? उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि ब्रह्मपुत्र नदी पर एक काफ़ी फेमस, काफ़ी प्रसिद्ध द्वीप है, काफ़ी बार एग्जाम में उससे प्रश्न बनता है, तो उस द्वीप का आपको नाम बताना है। एक अन्य द्वीप भी है जो अब तो वह जिला घोषित कर दिया गया, अब तो जिला बन गया है, तो उसका आपको नाम बताना है, वह ब्रह्मपुत्र नदी पर ही है। अगला प्रश्न है, a long walk to freedom यह किसकी आत्मकथा है? तो यह आत्मकथा मिलेगी आपको नेल्सन मंडेला की, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। नेल्सन मंडेला की यह आत्मकथा है a long walk to freedom. अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो 2 अक्टूबर का जो दिन होता है इसको हम अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, 2 अक्टूबर का दिन। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? आपका जो पृथ्वी दिवस है यह कब मनाया जाता है?
तो 22 अप्रैल यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। 22 अप्रैल का जो दिन होता है पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। आज का लास्ट प्रश्न आपके सामने है, किस भारतीय राज्य में मुहुरी नदी निकल मतलब बहती है? मुहुरी नदी, तो मुहुरी नदी आपको मिलेगी कहाँ पर? त्रिपुरा राज्य में, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। त्रिपुरा राज्य में आपको मिलेगी मुहुरी नदी, यानी कि ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं भारतीय राज्य त्रिपुरा में आपको मिलेगी मुहुरी नदी। यह नदी भारत और बांग्लादेश के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय नदी है। इसे अंतर्राष्ट्रीय एशियन नदी के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका नाम है मुहुरी नदी और ये आपको मिलेगी त्रिपुरा स्टेट में, त्रिपुरा राज्य में। तो इस प्रकार से आज का जो प्रैक्टिस सेट नंबर छः था उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आएगा, आपके आने वाले एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद होगा। तो इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.